पानी का चेन टूटना नहीं चाहिए, ठीक है।
नमस्कार, N B C चौबीस देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक। देखिए इस वक्त की बड़ी खबर राजधानी पटना से निकल के सामने आ रही है, जहां राजधानी पटना में मालसलामी स्थित एक प्लाई Factory में आग लगने की सूचना मिली है। बता दें आपको कि जहां पर लगातार अग्नि शमन के तमाम पदाधिकारी पहुंच गए हैं और आग को जो है बुझाने की कोशिश कर रहे हैं, आग पर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं। लगातार ऐसा घटना सामने निकल के आता है। बता दें आपको कि तमाम जो लोग हैं वहां के वो आक्रोशित है, जिसको लेकर तमाम पदाधिकारी जो है वो लगे हुए हैं, लगातार आग को बुझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आग पर काबू अभी तक नहीं पाया गया है। बता दें आपको कि राजधानी पटना अंतर्गत मालसलामी थाना क्षेत्र के सिमलीतल इलाके में एक प्लाई Factory में भीषण आग लगने की घटना जो है वो सामने निकल के आ रही है। घटना जो है रात के लगभग दो बजे की बताई जा रही है। बता दें आपको कि घटना को लेकर जो है स्थानीय लोगों में जो है काफी आक्रोश है। लोगों का कहना है कि इतनी बड़ी घटना के बावजूद प्रशासन का कोई भी वरीय पदाधिकारी घटनास्थल पर नहीं आया है। अगर आग पर काबू नहीं पाया गया तो देखिए जो होगा वो होगा। वहीं बता दें आपको कि आग पर काबू पाने को लेकर जो है आधा दर्जन से ज्यादा दमकल की गाड़ी घटना जो है स्थल पर मौजूद है। वहीं खबर लिखे जाने तक जो है आग पर पूर्ण रूप से काबू नहीं पाया जा सकता है। बता दें आपको कि लगातार खबर निकल के आ रही है और वहीं बता दें आपको कि जो वरीय पदाधिकारी है वो पहुंचे हैं, वहीं क्या कुछ कह रहे हैं, अशोक कुमार नाम है पदाधिकारी का, वो सुने आप लोग।
अशोक कुमार प्रसाद, जिला समादेष्टा, जिला अग्निशमन पदाधिकारी प्रभारी के रूप में पटना को देख रहा हूं। वैशाली में मेरी पोस्टिंग है। लगभग तीन बजे मुझे जानकारी मिली कि सिटी पटना में प्लाईवुड Factory में बहुत बड़ी आग लगी हुई है। मैं तत्काल वहां से प्रस्थान किया। हमारे दमकल कर्मी तब तक काम कर रहे थे। लगभग दस दमकल कर्मी, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं सवा तीन बजे तक यहाँ पर आ चुका था। और हमारे जितने भी रणनीतिक उपाय हो सकते हैं अग्निशमन सेवा के, वो तमाम रणनीतिक उपायों से हम लोगों ने इस पर लगभग लगभग काबू पा लिया। जैसे कि आप पीछे देख रहे हैं, आपने भयावह लौ, लौ को भी देखा है। हमारे जाबाज जो फायर कर्मी हैं, जो पदाधिकारी हैं, जिस कम्युनिकेशन से, जिस कोऑर्डिनेशन से, पानी के सप्लाई चेन से, यहाँ के रणनीति बनाने से जो काम किए हैं वो आप देख ही रहे हैं। हम लोग बिहार के लिए काफ़ी एक बड़ी चुनौती थी, लेकिन हम लोगों के ये जो जाबाज जवान हैं उन्होंने इस पर काबू पाया है और लगभग लगभग हम लोग काबू पा चुके हैं। और ऐसे रणनीतिक कामों के लिए हमारे और भी स्किल्ड ऑफिसर्स को हम लोग प्रोत्साहन के लिए और भी कुछ उपाय करेंगे।
कई जिलों से दमकल कर्मी यहाँ पहुँचे हैं, फायर
नहीं नहीं, मैंने मैं तो खुद वैशाली से गाड़ी मंगवा लिया, बाढ़ से भी हम लोगों ने कम्युनिकेट कर लिया। और पटना जिला में इतनी फायर के हाइड्रेंट थे, वेंडर थे, टेंडर थे, जो कि हम लोगों ने कम्युनिकेट करके काम कर लिया।
स्थानीय थाना के एस एच ओ और अनुमंडल डी एस पी
अब उसके बारे में मैं नहीं बोल सकता हूँ, मैं डिस्ट्रिक्ट फायर ऑफिसर की भूमिका में यहाँ पर हूँ। लॉ एंड ऑर्डर का काम उनका है, वो बताएंगे।
कितनी गाड़ियाँ पहुंची थी सर?
लगभग लगभग दस गाड़ियाँ हमारे काम कर रही है, आप तो खुद यहाँ पर साक्षी हैं।
तो आपने सुना अशोक कुमार क्या कुछ कह रहे थे। देखिए अग्निशमन के पदाधिकारी हैं, उनका साफ कहना है कि जो काबू है वो पाने की कोशिश की जा रही है। दो बजे भोर में जो है आग लगा था और वहीं प्लाई Factory में मालसलामी स्थित जो है लगा है। लगातार हम कोशिश कर रहे हैं, दस दमकल की गाड़ी मंगाई गई है और लगातार आग बुझाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अभी तक काबू नहीं पाया गया है। फिलहाल इस खबर में इतना ही और भी तमाम खबरों के लिए N B C twenty four के साथ बने रहे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद।